हाय फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कोई ऐसी रेसिपी जिसमें ना ही आपको गैस को ऑन करना पड़े और ना ही कोई मेहनत करनी पड़े, तो आज की रेसिपी सिर्फ आपके लिए। आप पूरा ये वीडियो देखिएगा। आज मैंने एक ऐसी रेसिपी बनाई है जिसको बनाने के बाद और खाने के बाद हर किसी को ऐसे ही लगेगा कि आपने इसे हलवाई से मंगवाया है। तो चलिए मेरे किचन में और देखते हैं मैंने क्या बनाया है। coconut balls या फिर nariyal ke ladoo बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ढाई कप ड्राई coconut पाउडर लिया है, जिसे हम लोग डेसिकेटेड coconut बोलते हैं। अब मिठास के लिए यहाँ पर मैं ले रही हूँ कंडेंस मिल्क। तो यहाँ पर मैंने आधा कप कंडेंस मिल्क लिया है, उसमें से थोड़ा सा ही पोर्शन डाला है। पहले इसको हम मिक्स करके देखेंगे, क्योंकि हमें ये जो नारियल का पाउडर है इसका एक डो बनाकर रेडी कर लेना है। ज़्यादा लूज़ मत बनाइएगा इसे, थोड़ा सा स्टिफ रखिएगा। तो यहाँ पर मिक्स कर देती हूँ। जो बचा हुआ कंडेंस मिल्क था मैंने वो भी पूरा इसमें डाल दिया। तो अभी टोटल मैंने यहाँ पर आधा कप कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर थोड़ा सा और ज़रूरत पड़ेगा, क्योंकि आप देख सकते हैं अभी भी ये कंबाइन नहीं हो रहा है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर टोटल इस रेसिपी में मैंने three fourth cup condense milk का इस्तेमाल किया है। अगर आप थोड़ा सा मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप एक कप तक कंडेंस मिल्क को ले सकते हैं। तो ये जो three fourth cup condense milk मैंने लिया है ये बिल्कुल परफेक्ट है, मिठास के लिए ज़्यादा मीठा नहीं बनेगा ये लड्डू। तो यहाँ पर थोड़ा सा पोर्शन इस तरीके से उठाकर देखना है कि कंबाइन हो रहा है कि नहीं। तो बस अब आपको अपने हाथों की मदद से इसका एक डो बना के रेडी कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पर हमारा डो बनकर तैयार हो गया है। तो बस अब आपको क्या करना है कि हाथों में थोड़ा सा घी लगा लीजिए आप, और इस तरीके से आप एक स्पून ले लीजिएगा ताकि जितने भी लड्डू हैं आपके सेम साइज़ के बनेंगे तो वो देखने में भी बहुत अच्छे लगेंगे। अब आपको यहाँ पर अपने अंगूठे की हेल्प से इस तरीके से प्रेस करना है बॉल को। और यहाँ पर मैंने कुछ रोस्टेड बादाम रखे हुए थे, वो यहाँ पर एक पीस हम इस तरीके से रखेंगे, इसे कवर करेंगे और इसकी बॉल बना लेंगे। यहाँ पर आज मैं बादाम का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो कैश्यू, पिस्ता, हेज़लनट। हेज़लनट बहुत अच्छा ऑप्शन है, बट यहाँ पर बहुत महंगा मिलता है, इसलिए मैंने आज बादाम का इस्तेमाल किया है। इसको अच्छी तरीके से राउंड शेप दीजिए। और यहाँ पर मेरे पास सूखा नारियल का पाउडर रखा हुआ था, थोड़ा सा मैंने हटा के रख दिया था, उसमें आपको इस तरीके से डस्ट कर देना है और इसे आप एक प्लेट में निकाल के रख लीजिए। देखिए यहाँ पर मैं एक और बात दिखा देती हूँ आपको, बहुत ही सिंपल रेसिपी है, पर ध्यान रखिएगा आप इस तरीके का कोई स्पून ले लीजिएगा कि उससे क्या होगा, सारे ही लड्डू आपके एक ही शेप में और एक ही साइज़ के दिखेंगे ना, तो वो बहुत अच्छे लगेंगे। यहाँ पर इस तरीके से आपको राउंड कर लेना है और एक ही बार आपको घी लगाना पड़ेगा अपने हाथों में, फिर दोबारा नहीं लगाना पड़ेगा, क्योंकि ये nariyal ke ladoo ना हाथों से चिपकते नहीं हैं। इस तरीके से डस्ट करिए और इसे प्लेट में रखते चले जाइए।
तो दोस्तों, जैसे कि अभी फेस्टिवल स्टार्ट होने वाले हैं, दशहरा आने वाला है, दीपावली आने वाली है और हर घर में पकवान और मिठाइयाँ बननी शुरू हो जाएंगी, तो आप इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा। त्योहारों के टाइम पे बहुत ज़्यादा बिज़ी हो जाता है रूटीन, टाइम नहीं मिलता कुछ करने का सही से, तो अगर आपके पास टाइम नहीं है मिठाई बनाने का तो इस मिठाई को ज़रूर बनाइएगा। कोई नहीं कहेगा कि आपने ये घर पे बनाया, सबको लगेगा कि आपने ये बाहर से मंगवाया है। उम्मीद करती हूँ आपको ये सिंपल सी नारियल की लड्डू की रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आए तो उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अपने घर में ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा। और मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।